तो आप सब बहुत अच्छे होंगे अज दीखिए मेरा किचन के ता बिखरा पड़ा है आज अग्छली मेरी तब थोड़ी सी ठीक नहीं लग रहे थी तो मैंने ऐसे ही सारा छोड़ दिया और दुपेर में बच्चे आगए और आके उनको खाना वाना खिला के उसके बाद बस मैंना उन लोगों के साथ ही थोड़ा सा लेट गई थी और आप देखिए मैंना सारा समेट रही हूं दुपेर में मैंने आलू दम आलू बनाया था तो बच गया थोड़ा सा कढ़ाई में ही रखा था मैंने कुछ भी नहीं समेट के रखा था और ये दिखे जित्ती भी अब की शुबचिन तक मेरे पास ही आती है हमेशा और वह आने वाली है उसने कॉल किया था तो मैंने सोचा कि जल्दी से उठती हूं किचन में समेट थी फिर कोई आता है ऐसे थोड़ा सा भी जाग के भी देख लेता है किचन में और इतना बख्रा पड़ा रहता है ना तो अच्छा नहीं लगता तो मैंने सोचा कि चलो जल्दी जल्दी उठती हूं सारा समेटती हूं और इधर ऐसे ही काम करते करते ना वह आ भी गई और यह देखिए मैं उसकी आइब्रो बना रही हूं वह हमेशा मेरे पास ही आती है आइब्रो पर लिप्स कराने के लिए आई ह करनी है तो मैंनका कोई बात नहीं आप आजाओ में इधर ही हूं तो फिर वो आई और मैंने पता उदर मेरा काम भी आदा हदुरा पड़ा हुआ है यह लोग मेरे काम को बहुत इंपोर्टेंस देते हैं इन लोगों को मेरा काम बहुत अच्छा लगता है इसलिए लोग मेरे पास आते हैं तो मैं इनको भी इगनोर नहीं करती हूं हमेशा मैं अपना काम छोड़के इनका काम पहले करती हूं कभी भी अगर यह लोग कॉल करते हैं तो मैं कभी इनको इगनोर नहीं करती अगर मैं यहां होती हूं तो मैं हमेशा उनको बुलाती हूं ठीक है आजाओ मैं अपना काम छोड़के आपका काम कर दूंगी कोई इश्यू नहीं है और इसलिए ये लोग मुझे इतनी पूरा समेट दिया है बस बर्तन थोड़े बहुत पड़े थे तो मैं उनको भी अब समेट देती हूं पूरा और उधर रायमा भी सो रही है और शौबिक देखी उड़ गया है वो टीवी देख रहा है तो क्या खाएगा मैं पूछ लेती हूं थोड़ा बेटो क्या खाना है रात में दलिया दलिया मिठा दलिया दूद दलिया ठीक है जालो और इधर रायमा देखिए मेरी अभी भी सो रही है उसको जगाती हूं देखिए हिलना डूलना चालू है उसका है अधर रायमा के सिर में एक बड़ा सा दाग देख रहे हैं फ्रेंड्स मेरे हाथ मेरे बड़े नाखुन ते वह नाखुन से उसको लग गया था बहुत खून निकल रहा था मूं उस दिन रात भर नई सोई पता में बहुत रोई और बस मैं आ गई हम किचिन में बस शॉब अधर है नाख के लिए बनाऊगी यह देखे विल कर रख दिया पहले कुकर को अच्छे से गरम का लिया फिर इसमें डलिया डालके उसको देखिए अच्छा ब्राउन होने तक अच्छे से मैंने बहुन लिया अब मैं इसमें घी डाल दूंगी गी डालके और इस पहलका सर गून लूँगी और फिर इसमें पानी डाल दूँगी पानी डालने के बाद बस मैंने इसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है अभी में इसमें गूडिया शक्कर कुछ भी नहीं डालूँगी और बस इसको लीड लगा के अच्छे से 5-6 सि पाने का मन कर गया तो मैं देखे लाई भून रही हूँ लाई के थोड़ा सा नरम हो गया है तो मैं उसको हलका सा गरम कड़ाई में ऐसे ही उलट पलट के सेक लूँगी तो फिर वो कुरकुरी हो जाएगी लाई फ्राई करते करते मेरी रायमा आ गई रायमा आके बोलने प्यास कट करके डाल दिया बारिक बारिक और इसमें थोड़ा स नमकीन डालोगी काला नमक चुटकी भर डालोगी टेस्ट लिए और इसमें में डालोगी सांबर मसाला इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है सांबर मसाला डालने के बाद मैं इसमें हलका when mustard oil एट करूँगी और इसको बहुत अच्छी से मिक्स कर लूँगी और ये देखिए मेरा भेल भी तयार हो गया है बस दलिया वगेरा मेरा सब कुछ बनके रेडी है बच्चों को जब भूग लगेगी तब मैं उनको दे दूँगी बच्चे देखिए यहाँ पर बैटके फ्राइस खा रहे है और मैं भेल खारी हूँ और साथ में शौबिक की पढ़ाई का भी थोड़ा बहुत देख रही हूँ अगले मेने के साथ तारिक से शायद से बच्चों के एक्जाम स्टार्ट हो जाएंगे तो इधर पढ़ाई लिखाई में भी ध्यान देना बहुत जरूरी है बस यह देखिए यह लोग फ्राइस खा रहे हैं और मैं भी उधर बिजी हूँ फ्राइस खाने के बाद थोड़ा बहुत पढ़ाई लिखाई करने के बाद खुदा फानी करने के बाद शौबिक बोलने लग गया ममा मुझे भूख लग रही है दलिया दे दो दलिया बनाओ तो मेरा बच्चा बस जब तक वो खाता नहीं है तब तक उसका मतलब की क्या भूलू मैं मेरे पीछे ही पढ़ जाता है और बस दलिया देखिया यहाँ पे बन गया है और मैंने बहुत अच्छे से दलिया एकदम गल गया है मैंने बस उसको कटोरी में निकाल लिया उसमें दूद आट कर दिया और आज शक्कर नहीं था तो मैंने गुड डाला गुड से और हेल्दी होता है ये तो मैंने आज गुड़ ही एड़ किया है और बस ये खाने के लिए रेड़ी है इसको अच्छे से मिक्स कर दें और बस बच्चों को सर्फ कर दें और ये देखिए फ्रेंड्स मेरा शौबिक दलिया खा रहा है उसको बहुत पसंद है दलिया वो शाम को कुछ भी अगर मैं उससे पूछ हूँ कि बेटा क्या चाहिए फर्माईश क्या है तो वो ये ही बोलता है ममा मुझे दलिया खाना है और दलिया हेल्दी भी होता है इसलिए मैं हमेशा अगर वो बोलता है दलिया के लिए तो मैं हमेशा दलिया उसको बना के देती हूँ और यहां राइमा को देखिए राइमा स्ट्रेचू की तरह खड़ी है उसको मुझे खिलाना पड़ेगा थभी वो खाएगी और फ्रेंट्स आज का मेरा ब्लोग यही तक का है आपको मेरा आज का ब्लोग कैसा लगा जरूर बताएगा पसंद है तो like, share और comment कीजेगा और जो नए फ्रेंट्स मेरे ब्लोग को देखते हैं अगर मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो please मेरे चैनल को subscribe कीजेगा मिलते है अगले ब्लॉग में बाई बाई